Hello dear friends, Rudra institute Durg आपका स्वागत करता है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र तीन छत्तीसगढ़ का इतिहास पर आधारित पाठ्यक्रम के अनुसार हम इस कड़ी में आपके समक्ष छत्तीसगढ़ के मध्यकालीन इतिहास पर प्रकाश डाल रहे हैं। इस श्रृंखला में चालुक्य-काकतीय वंश और Somvansh को हम प्रस्तुत करेंगे। आइए दोस्तों देखते हैं। हमने पिछले वीडियो में निम्न बिंदुओं पर प्रकाश डाला था, जिसको आप ऊपर दिए गए आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास C.G. – Medieval History 1000 से लेकर सत्रह सौ सत्तावन एडी, कवर्धा के फड़ी नागवंश, बस्तर का छिंदक नागवंश और छत्तीसगढ़ राज्य के उत्तर मध्य भाग में कलचुरी राजवंश। आज की वीडियो में हम इससे आगे बढ़ते हैं, किंतु इसके पूर्व आपसे अनुरोध है कि इसी प्रकार के वीडियो लेक्चर को नियमित रूप से पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी, आप अपनी समस्याओं या सुझावों को कमेंट के माध्यम से हमसे साझा करें, जिससे हम और अधिक उत्कृष्ट और महत्वपूर्ण सामग्री आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकें। वर्तमान बस्तर संभाग, जिसे हम दण्डकारण प्रदेश के नाम से भी जानते हैं, इसका ऐतिहासिक संदर्भ रामायण, महाभारत काल से लेकर आधुनिक काल तक रहा। इसमें अनेक राजवंशों ने इस भूभाग में शासन किया। मध्यकालीन इतिहास के दौर में बस्तर क्षेत्र में छिंदक नागवंश, कांकेर का Somvansh और Chalukya-Kaktiya वंश का शासन इसी भूभाग में रहा। हमने पिछले वीडियो में छिंदक नागवंश के विषय में जानकारी आपको उपलब्ध करा दी थी, जिसे ऊपर दिए गए आई बटन में जे आप देख जाकर आप देख सकते हैं। आज हम बाकी के दोनों वंशों पर प्रकाश डालने जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ का मध्यकालीन इतिहास, कांकेर के Somvansh तथा बस्तर का Chalukya-Kaktiya वंश। दोस्तों, बस्तर संभाग का उत्तरी भूभाग, जिसे हम उत्तरी बस्तर के नाम से जानते हैं, जिसमें वर्तमान कांकेर जिला आता है, इस भूभाग को प्राचीन काल में काकराय प्रदेश के नाम से जाना जाता था।
कांकेर में सोमवंशी शासक शासन करते रहे। यहाँ के सोमवंशी शासक रतनपुर के कलचुरियों के मांडलिक या सामंत थे। कांकेर के सोमवंशी राजा भानुदेव तेरह सौ बीस ईस्वी के कांकेर से प्राप्त अभिलेख में, भानुदेव के तेरह सौ बीस ईस्वी में कांकेर से प्राप्त अभिलेख में हमें इस वंश की वंशावली प्राप्त होती है। टैनकापार में पंपराज के दो ताम्रपत्र अभिलेख मिले, जिसे पंपराज के पिता सोमराज और सोमराज के पिता बोपदेव का उल्लेख है। इससे प्रतीत होता है कि बोपदेव के समय कांकेर के सोमवंशी राज की दो शाखाएं हो गई थी। एक शाखा में पंपराज और दूसरी शाखा में चार पांच पीढ़ी बाद भानुदेव का उदय हुआ। राजिम शिलालेख से ज्ञात होता है कि रतनपुर के कलचुरी शासक पृथ्वीदेव द्वितीय के सेनापति जगतपाल ने काकराय अर्थात वर्तमान कांकेर क्षेत्र को जीता था। बालोद जिले के गुरूर में एक छोटा शिव मंदिर मिलता है जो दक्षिण भारतीय कला से प्रभावित है। दोस्तों, कांकेर के Somvansh के प्रमुख शासक को हम इस चार्ट के द्वारा आपके समक्ष प्रस्तुत करते हैं। सिंहराज इस वंश का प्रथम या आदि शासक रहा है। व्याघ्रराज बालोद जिले के गुरूर में इसके द्वारा निर्मित शिव मंदिर मिला है, काल भैरव मंदिर, जिसमें व्याघ्रराज का अभिलेख है। बोपदेव, इसके समय कांकेर का Somvansh दो शाखाओं में विभाजित हो गया था। अन्य शासकों में कृष्णराज, जैतराज, सोमचंद्र, भानुदेव, इसका तेरह सौ बीस ईस्वी में कांकेर का एक अभिलेख हमें प्राप्त होता है। दोस्तों, इस तरह से हमने कांकेर या काकराय क्षेत्र के Somvansh के प्रमुख शासकों और उनके योगदान के विषय में संक्षिप्त में जानकारी प्राप्त की। आइए इस कड़ी में आज हम बस्तर के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले राजवंश Chalukya-Kaktiya Vansh पे प्रकाश डालते हैं। इसका समय खंड तेरह सौ चौबीस ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी तक रहा। Chalukya-Kaktiya Vansh मूलतः दक्षिण भारत का राजवंश था। इस वंश के शासकों ने आंध्र प्रदेश के वातापी, वेंगी जैसे क्षेत्रों में शासन किया। चौदहवीं शताब्दी की प्रारंभिक दशक में इनकी एक शाखा वारंगल को केंद्र में रखकर शासन कर रही थी, जहां प्रताप रुद्रदेव जैसे सुप्रसिद्ध शासक हुए। इन्हीं के छोटे भाई अन्नमदेव ने तुर्क आक्रमण से बचने के लिए वारंगल छोड़कर हमारे बस्तर के पश्चिम क्षेत्र में बीजापुर से प्रवेश करते हुए पश्चिमी बस्तर में बारसूर पहुंचे। इसी भूभाग में मांधोता को राजधानी बनाकर इन्होंने शासन करना प्रारंभ किया। तेरह सौ चौबीस 1324 1324 ईस्वी में इनका संघर्ष उस समय छिंदक नागवंश के अंतिम शासक हरिश्चंद्र देव से हुआ, जिन्हें पराजित कर इसने संपूर्ण क्षेत्र में Chalukya-Kaktiya वंश की स्थापना की। इस उपलक्ष्य में 1324 में वर्तमान दंतेवाड़ा जिले के डंकनी संकनी के संगम पे तराला गांव में मां दंतेश्वरी का सुप्रसिद्ध मंदिर बनवाया। दोस्तों, ये महत्वपूर्ण तथ्य याद रखें कि बस्तर की सबसे आराध्य देवी मां दंतेश्वरी का मंदिर किसने बनवाया? चालुक्य काकतीय शासक अन्नमदेव ने। कब बनवाया? 1324। इस वंश का अंतिम शासक प्रवीर भंजदेव था, जिसके समय 1948 में इस रियासत का विलय भारतीय संघ में हो गया। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण तथ्य आपको जानना चाहिए कि आखिर बस्तर के इतिहास का सबसे प्रमाणिक ग्रंथ हम किसे कहते हैं। वर्तमान साक्ष्य और संदर्भों के अनुसार पंडित केदारनाथ ठाकुर या केदारनाथ पांडे के द्वारा लिखित बस्तर भूषण, जिसे हम बस्तर का खूनी इतिहास के नाम से भी जानते हैं, बस्तर के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यह प्रश्न कई बार आ चुका है, बस्तर भूषण के लेखक कौन है? पंडित केदारनाथ ठाकुर या केदारनाथ पांडे? आइए दोस्तों, Chalukya-Kaktiya वंश के प्रमुख शासक और उनका योगदान। अन्नमदेव 1324 से 1369, भाई प्रतापरुद्रदेव की मृत्यु के पश्चात अन्नमदेव वारंगल छोड़कर बस्तर पहुंचा और इंद्रावती के उत्तरी क्षेत्र को जीतकर काकतीय वंश की स्थापना की। इसने मांधाता को अपनी राजधानी बनाया। 1324 में अन्नमदेव ने ही ग्राम तराला में मां दंतेश्वरी के सुप्रसिद्ध मंदिर का निर्माण करवाया तथा चंदेल राजकुमारी से विवाह किया। लोकगीतों में, बस्तर के हल्बी भाषा में प्रचलित लोकगीतों में इसे चालुक्य वंश राजा कहा गया है। आइए इस कड़ी में हम चालुक्य काकतीय वंश के दूसरे राजा हमीर देव तेरह सौ उनहत्तर से 1410, इस शासक के विषय में हमें उड़िया या उड़ीसा के इतिहास में काफी जानकारी प्राप्त होती है। भैरव देव 1410 से चौदह सौ उनहत्तर, इसके विषय में कुछ खास तो नहीं, किंतु इनकी रानी मेधावती के विषय में कुछ साक्ष्य प्राप्त होते हैं। मेधावती आखेट विद्या में निपुण थी तथा बस्तर सिल्क क्राफ्ट में भी इसका योगदान था। मेघावती की स्मृति में आज भी मेघी साड़ियों का प्रचलन बस्तर क्षेत्र में है। पुरुषोत्तम देव चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ चौंतीस मांधोता से अपनी राजधानी को वर्तमान बस्तर ग्राम में स्थानांतरित किया। बस्तर का सुप्रसिद्ध दशहरा, गोंचा पर्व, बस्तर की रथ यात्रा इसी ने प्रारंभ की। उड़ीसा के पुरी के राजा ने पुरुषोत्तम देव को रथपति की उपाधि दी थी। दोस्तों, ये काफी महत्वपूर्ण है कि बस्तर की रथ यात्रा विश्व प्रसिद्ध है। बस्तर की रथ यात्रा प्रारंभ कराने का श्रेय किस चालुक्य काकतीय शासक को जाता है? पुरुषोत्तम देव। किस शासक ने अन्नमदेव द्वारा स्थापित मांधोता की जगह बस्तर को अपनी राजधानी बनाई? पुरुषोत्तम देव। प्रतापराज देव 1534 से 1602। पुरुषोत्तम देव के पश्चात जयसिंह देव और नरसिंह देव शासक हुए। नरसिंह देव के पश्चात अत्यंत प्रतापी राजा प्रतापराज देव हुआ। इसी के समय गोलकुंडा के कुली कुतुब शाह की सेना बस्तर क्षेत्र में आक्रमण करना शुरू की। बस्तर के प्रताप राजदेव ने बहादुरी से लड़ा और इस आक्रमण को विफल कर दिया। इसलिए कहा जाता है बस्तर क्षेत्र में प्रथम मुस्लिम आक्रमण किस चालुक्य काकतीय शासक के समय हुआ? प्रताप राजदेव। आक्रमणकर्ता कौन था? गोलकुंडा के कुली कुतुब शाह। जगदीश राजदेव गोलकुंडा के अब्दुल्ला कुतुब, कुतुब शाह द्वारा इसके शासनकाल में बस्तर क्षेत्र में अनेकों बार आक्रमण किए। यह उन, अ, 39 वर्ष की उम्र में या उनचालीस वर्ष की उम्र में यहाँ का शासक बना था। वीर सिंह देव सोलह सौ चौवन से सोलह सौ अस्सी अपने शासनकाल में राजपुर का दुर्ग या किले का प्राचीर बनवाया था। राजपाल देव बस्तर के पौराणिक साक्ष्यों में इसे रक्षपाल देव के नाम से वर्णित किया गया है। प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती की उपाधि धारण की। मणिकेश्वरी देवी का अनन्य उपासक था। दोस्तों, कौन सा चालुक्य काकतीय शासक था जिसने प्रौढ़ प्रताप चक्रवर्ती की उपाधि धारण की? राजपाल देव। इसे स्मृति में आप बैठा लीजिए। चंदेल मामा दलपत देव के हाथों इसकी मृत्यु हुई। कुछ समय तक यह बस्तर में शासन किया था। दलपत देव इसके शासनकाल में रतनपुर राज्य भोसलों के अधीन आया। सत्रह सौ इकतालीस में प्रत्यक्ष और सत्रह सौ अंठावन से प्रत्यक्ष रूप से। बस्तर के बस्तर में भोसले सेनापति। दोस्तों, नागपुर में भोसले राजवंश का शासन था और इन्होंने छत्तीसगढ़ क्षेत्र में निरंतर आक्रमण कर अपने राज्य का विस्तार किया। बस्तर में भोसले सेनापति नीलूपंत का प्रथम बार आक्रमण इसी के समय हुआ था, अर्थात दलपत देव के समय। इसलिए इसने अपनी राजधानी बस्तर से इंद्रावती नदी के दक्षिण में जगदलपुर स्थानांतरित किया था। साथ ही भोसले शासकों ने इससे वार्षिक टकौली या जमींदारी शुल्क लेना शुरू कर दिया। दोस्तों, दलपत देव के समय ही बंजारा जाति के लोग बस्तर में प्रवेश किए। बंजारा ये खानाबदोश जनजाति के लोग हैं और कंघी शिल्प के लिए इनका महत्वपूर्ण योगदान है। ये मराठों के साथ बस्तर में प्रवेश किए थे।
अजमेर सिंह 1774 से 1777, क्रांति का मसीहा। इसी के समय हलबा विद्रोह हुआ था। अजमेर सिंह व दरियादेव के मध्य युद्ध हुआ, दरियादेव की हार हुई। उसके समय ही 1777 में कंपनी अर्थात ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रमुख जॉनसन व जैतपुर सेना तथा पूर्व से भोसले के लिए नागपुर सेना पश्चिम से आक्रमण किया। फलस्वरूप अजमेर सिंह पराजित हुआ और दरियादेव बस्तर का शासक बना। दरियादेव 1777 से 1800 अजमेर सिंह के विरुद्ध मराठों के साथ मिलकर षड्यंत्र रचा। इसके समय ही बस्तर राज भोसलों के अधीन करद राज अर्थात उनके अधीन टैक्स देने वाला राज्य बन गया। दरिया दरियादेव ने कोटपाट की संधि 6 अप्रैल सत्रह सौ अठहत्तर को की, 6 अप्रैल 1778, जिसके परिणाम स्वरूप बस्तर नागपुर की रियासत के अंतर्गत रतनपुर राज्य के अधीन आ गया, अर्थात बस्तर की स्वतंत्रता अब समाप्त हो चुकी है। इसी के समय बस्तर छत्तीसगढ़ का अंग बना। इसने मराठों को उनसठ हजार रुपये वार्षिक टकोली देना स्वीकार किया। दरिया देव के समय ही सत्रह सौ पंचानवे में भोपालपट्टनम का संघर्ष हुआ। सत्रह सौ पंचानवे में कैप्टन ब्लंट पहले अंग्रेज यात्री थी जिन्होंने बस्तर के सीमावर्ती क्षेत्रों की यात्रा की, किंतु बस्तर में प्रवेश नहीं कर पाए। कांकेर तक के भूभाग में ही इनका आगमन हुआ। तो दोस्तों ये ध्यान रखेंगे, पहला यूरोपीय जो बस्तर की बाह्य सीमाओं में पहुंचा था कैप्टन ब्लंट। महिपाल देव सबसे कम उम्र, मात्र नौ वर्ष की आयु में बस्तर का शासक बना। यह दरियादेव का ज्येष्ठ पुत्र था। महिपाल देव 1808 से 1842 तक शासन किए। भोसले राजाओं को टकोली देना बंद कर दिया, जिसके कारण बेंकोजी भोसले के सेनापति रामचंद्र बाघ के नेतृत्व में मराठा सेना ने बस्तर पर आक्रमण किया। महिपाल देव को 1830 में सिहावा परगना मराठों को देना पड़ा। अंग्रेजों के अप्रत्यक्ष शासनकाल 1818 से 1825 हुआ। परलकोट के जमींदार गेंद सिंह के नेतृत्व में इसी के शासनकाल में विद्रोह हुआ। परलकोट का भूमिया जमींदार गेंद सिंह का विद्रोह 1824-25। कारण परलकोट जागीरदारी में मराठों और चांदा के नवाब का अनावश्यक हस्तक्षेप तथा जनजातियों के जीवन और मूल्यों में दखल देना ही इस विद्रोह का कारण था। भूपाल देव 1842 से अठारह सौ तिरपन। दोस्तों भूपाल देव के समय मेरिया विद्रोह 1842 से तिरसठ हिडमा मांझी के नेतृत्व में हुआ था। वस्तुतः तत्कालीन ब्रिटिश शासन ने नरबली पर प्रतिबंध लगा दिया था। उस समय भारत के गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक थे। उसी दौर में भूपाल देव के भोपाल देव बस्तर के राजा थे और मेरिया विद्रोह इसलिए हुआ क्योंकि नरबलि को रोक लगाया गया था। दोस्तों ये ध्यान रखेंगे, नरबलि से संबंधित जनजाति विद्रोह मेरिया विद्रोह, इसका नायक कौन था? हिड़मा मांझी। तारापुर विद्रोह दीवान दलगंजन सिंह के नेतृत्व में भू राजस्व की बढ़ोतरी की वजह से तारापुर विद्रोह हुआ था। दलगंजन सिंह याद रखेंगे आप, तारापुर विद्रोह। नेक्स्ट, भैरमदेव अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ इक्यानवे अंग्रेजों के अधीन प्रथम शासक। अंग्रेज शासन अठारह सौ चौवन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक इस क्षेत्र में रहा। अठारह सौ छप्पन में छत्तीसगढ़ संभाग का प्रथम डिप्टी कमिश्नर चार्ल्स इलियट प्रथम यूरोपीय था जो बस्तर आया था। बस्तर आया था। अधिकतर विद्रोह इसी के समय हुए। लिंगागिरी विद्रोह अठारह सौ छप्पन संतावन ध्रुवाराव माड़िया के नेतृत्व में। कोई विद्रोह अठारह सौ उनसठ में जुग्गा जुम्मा, याद दोस्तों याद रखोगे, पर्यावरण संरक्षण के लिए देश का पहला जनजाति विद्रोह कोई विद्रोह था जो वर्तमान बीजापुर, दंतेवाड़ा और सुकमा के मध्यवर्ती भूभाग में हुआ था। मुड़िया विद्रोह अठारह सौ छिहत्तर झाड़ा सिराहा के नेतृत्व में हुआ था। रानी चोरिस अठारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ छियासी, छत्तीसगढ़ की प्रथम विद्रोहिणी का दर्जा रानी चोरिस को प्राप्त है। रुद्र प्रताप देव अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इक्कीस, इसी के समय नियोजित शहर के रूप में जगदलपुर का विकास किया गया। इसी के लिए इसे कहा जाता है छत्तीसगढ़ राज्य का चौराहों का नगर जगदलपुर। यूरोपीय युद्ध में अंग्रेजों की सहायता करने के कारण, अर्थात प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की मदद करने की वजह से अंग्रेजों ने इसे सेंट पॉल ऑफ जेरूसलम की उपाधि दी थी। उन्नीस सौ दस का सुप्रसिद्ध भूमकाल विद्रोह इसी के शासनकाल में हुआ था, जिसका नेतृत्व धुरवा जनजाति के गुंडाधुर ने किया था। गुंडाधुर को छत्तीसगढ़ का तात्या टोपे भी कहते हैं। भूमकाल विद्रोह का मुख्य षड्यंत्रकारी या विश्वासघाती सोना मांझी को माना जाता है, किंतु इस विद्रोह के रणनीतिकार सूत्रधार लाल कालेन सिंह हैं। रुद्र प्रताप सिंह देव के शासनकाल में बस्तर रियासत में एक अत्यंत अमानवीय प्रथा घैटी पोनी का प्रचलन था। दोस्तों यह असामाजिक प्रथा का तात्पर्य यह था कि यदि कुछ निम्न जाति कहार आदि समुदाय के लोग मृत्यु हो जाते थे तो उनकी पत्नी राज्य की संपत्ति हो जाती थी और उसकी खुलेआम नीलामी होती थी और उससे प्राप्त राजस्व को राज्य के खजाने में बदला जा, भर, जमा किया जाता था। ऐसी प्रथा को घैटी पोनी प्रथा कहा जाता था। प्रफुल्ल देवी छत्तीसगढ़ की प्रथम व एकमात्र महिला शासिका। इनके पति प्रफुल्ल चंद भंजदेव मयूरभंज के राजकुमार थे, उड़ीसा की रियासत मयूरभंज। इनके ही पुत्र थे प्रवीर चंद्र भंजदेव, जिनका राज्याभिषेक उन्नीस सौ बाईस में मात्र बारह वर्ष की उम्र में हुआ।
राजकुमारी महारानी फुल्ले प्रफुल्ल देवी की मृत्यु 1936 में लंदन में एपेंडिसाइटिस नामक बीमारी की वजह से हो गई थी। प्रवीर भंजदेव अंतिम चालुक्य काकतीय शासक, आदिवासी इन्हें देवता तुल्य मानते थे। यह सर्वाधिक लोकप्रिय शासक थे। 1948 में इन्हीं के शासन के दौरान बस्तर रियासत का भारतीय संघ में विलय हो गया और यह देश के सबसे कम उम्र के विधायक बने। उन्नीस में गोलीकांड की वजह से पुलिस ने इनको इनके महल में ही गोली मार दी। इनके द्वारा लिखी प्रसिद्ध पुस्तकों में I Pravir the god of Adivasi, Lohandi Guda Tarangini. इनकी स्मृति और सम्मान में छत्तीसगढ़ राज्य बनने के उपरांत सर्वश्रेष्ठ तीरंदाजी यानी सर्वश्रेष्ठ आर्चर का पुरस्कार प्रवीर भंजदेव के नाम से शुरू किया गया, जिसमें दो लाख रुपए दिए जाते हैं और यह पुरस्कार 2004 से प्रारंभ हुआ था। दोस्तों दोस्तों हमारे द्वारा बस्तर के इतिहास पर सो कांकेर के सोमवंश और बस्तर के चालुक्य काकतीय वंश के विषय में जो विविध तथ्य आपके समक्ष प्रस्तुत किए गए हैं, हमें ऐसी उम्मीद है कि आपको जरूर यह काफ़ी उपयोगी और पसंददायक लगे होंगे। अतः दोस्तों आपसे यह अनुरोध है कि आप इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें तथा आपके सुझाव हमें जरूर दें, जिससे हम और आगे बढ़ सकें। थैंक्स।